A grade का क्या मतलब होता है, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। A grade की अगर हम एजुकेशनल कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो A grade जो है वो हाईएस्ट लेवल होता है academic achievement और परफॉर्मेंस में। यानी कि जब किसी का कोई एग्ज़ाम लिया जाता है या कोई बच्चा किसी क्लास को पास करता है तो अगर उसे A grade मिलती है तो इसका मतलब वो एक एक्सीलेंट ग्रेड होती है, यानी कि सबसे ऊपर वो ग्रेड रहती है। यानी A grade का मतलब होता है कि जो भी बच्चे 90 प्रतिशत या उससे ऊपर अंक लाते हैं उन्हें A grade दिया जाता है। इसके लिए अलग अलग इंस्टीट्यूट में या अलग अलग जो है कॉलेज में या अलग अलग संस्था में अलग अलग जो है वो क्राइटेरिया हो सकता है A grade देने के लिए। लेकिन A grade अगर किसी ने लिया है तो इसका मतलब कि उसकी जो अंडरस्टैंडिंग है, क्रिटिकल थिंकिंग है, एप्लीकेशन ऑफ नॉलेज है, वो काफ़ी अच्छी है। और A grade के बाद ए प्लस या ए माइनस ग्रेड भी दिए जाते हैं, यानी कि जो 90 से 100 के बीच में भी अगर कि कौन 90 में आया है, कौन पचानवे में आया है, कौन 100 के पास आया है, उसके लिए भी ए प्लस, ए माइनस या A grade होते हैं। तो A grade अगर आपने अचीव किया है तो ये काफ़ी अच्छा ग्रेड माना जाता है। और इसके बारे में और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।